अमेजॉन Prime Video की web series panchayat season 3 का धूम चारों ओर है। पंचायत का सीजन टू काफी उदास मोड़ पर खत्म हुआ था, तो सीजन थ्री की शुरुआत भी सैड नोट के साथ ही होती है। पूरा सीजन अफरा तफरी में बीतता है। प्रहलाद अपने बेटे की मौत के सदमे से उबर नहीं पाए हैं। सचिव जी का तबादला हो गया है, नए सचिव आ गए हैं। रिंकी सचिव जी से संपर्क साधने की कोशिश करती है, लेकिन वह फोन नहीं उठाते। विधायक के दिल में बदले की आग सुलग रही है। भूषण उर्फ बन राकस की राजनीतिक गतिविधियां बढ़ गई हैं और वह किसी न किसी तरह से फुलेरा ग्राम पंचायत में अपना कब्जा करना चाहता है, जिसके लिए वह कई चालें भी चलता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम कहानी की बात करें तो पंचायत के जहां चार पहले एपिसोड उदास रस से सराबोर हैं और इंसान की जिंदगी की कई मजबूरियों और रंग को दिखाते हैं, वहीं पांचवें एपिसोड से प्रधान जी और उनकी टीम का ड्रामा शुरू हो जाता है और वो सब बातें नजर आने लगती हैं जो पंचायत के फैंस चाहते हैं। बेशक कहानी थोड़ी स्लो चलती है, लेकिन वेब सीरीज का आखिरी और आठवां एपिसोड सारी कमियों को पूरा कर देता है। सीधी साधी पंचायत अंत आते आते मिर्जापुर में तब्दील हो जाती है। यही नहीं, आखिरी एपिसोड का अंत जब देखेंगे तो हो सकता है आपको 2021 का फेमस बागपत चाट युद्ध की यादें ताज़ा हो जाएं। Panchayat Season 3 में एक्टिंग की बात करें तो जितेंद्र कुमार सचिव जी के रोल में जमे हैं। नीना गुप्ता और रघुवीर यादव पहले की ही तरह पूरे स्वैग में हैं। वहीं प्रधान मंजू देवी पहले से ज़्यादा एक्टिव हो चुकी हैं, लेकिन सीजन थ्री में विधायक का किरदार निभाने वाले पंकज झा ने जोरदार एक्टिंग दिखाई है। अगर आप Panchayat Season 3 मुफ्त में देखना चाहते हैं तो आप इसे अमेजॉन प्राइम के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं।
IDTV Indradhanush.